बड़े गुसे से मैं घर से चला आया, इतना गुसा था कि गलती से पापा की ही जुते पहन के निकल आया मैं आज बस घर छोड़ दूँगा और तभी लोटूँगा जब बड़ा आदमी बन जाओंगा जब मोटर साइकल नहीं दिलवा सकते थे तो क्यों इंजिनियर बनाने के सपने देखते हैं आज मैं पापा का पर्स भी उठा लाया था, जिसे किसी को हाथ तक ना लगाने देते थे मुझे पता है इस पर्स में जरूर पैसों के हिसाब की डायरी होगी, पता तो चले कितना माल चुपाया है इस पर्स को तो पापा मेरी मा को भी हाथ ना लगाने देते थी जैसे ही मैं कच्चे रास्तों से सड़क पर आया, मुझे लगा जूतों में कुछ चुब रहा है मैंने जूता निकाल कर देखा, मेरी एडी से थोड़ा सा खून रिशाया था जूते की कोई कील निकली हुई थी, दर्द तो हुआ, पर घुसा बहुत था और मुझे जाना ही था घर छोड़ कर, जैसे ही कुछ देर चला, मुझे पाउं से गीला गीला लगा सड़क पर पानी बिखरा पड़ा था, पाउं उठा कर देखा तो जूतों का तला तूटा पड़ा था जैसे तैसे लंगडा कर बस स्टॉप पर पहुचा, वहां भी पता चला कि एक घंटे तक कोई बस नहीं थी मैंने सोचा क्यो ना पर्स की तालाशी ले ली जाए, मैंने पर्स खोला, एक पर्ची दिखाई दी उसके अंदर उसमें क्या लिखा था, उसमें लिखा था लैप्टॉप के लिए 40,000 रुपे उधार लिये हैं, पर लैप्टॉप तो मेरे घर पे था दूसरा एक मुडा हुआ पन्ना देखा, उसमें उनके आफिस की किसी होबी डे का लिखा था उन्होंने होबी लिखी अच्छे जूते पहनना, ओ अच्छे जूते पहनना, पर उनके जूते तो देखो कैसे थे मा पिछले चार महीने से हर पहली को कहती है नए जूते ले लो, वो हर बार कहते है अभी तो मेरे जूते छे महीने और चलेंगे मैं अब समझा पापा के उस दर्द को कि कितने उजूते चलेंगे पर्स को ओ खोला उसमें एक तीसरी पर्ची निकली कि पुराना स्कूटर दीजिये एक्सचेंज में नई मोटर साइकल ले जाए पढ़ते ही दिमाग घुम गया पापा का स्कूटर ओ ओ ओ ओ मैं घर की और भागा अब पाउं में वो किल नहीं चुब रही थी मैं घर पोचा ना पापा थे ना स्कूटर वहीं मेरा दिल दहल गया और मैं समझ गया पापा कहां गए होंगे मैं दोडा और एजनसी पे जा पोचा पापा वहीं खड़े थे मैंने उनको गले से लगा लिया और आसों से उनका कंधा भी गो दिया नहीं पापा नहीं मुझे नहीं चाहिए कोई मोटर साइकल बस आप नए जूते ले लो मुझे अब बड़ा आदमी तो बनना है पर आपके तरीके से आपके जैसा बड़ा आदमी बनना है तो प्यारे बच्चो ये कहनी से आई होप आपको कुछ सीखने को मिला होगा यही बात मैं बोलना चाहूँगा कि मा एक ऐसी बैंक है जहां आप हर भावना और दुख जमा कर सकते हैं और पापा एक ऐसा क्रेड़ कार्ड है जिनके पास बैलेंस न होते हुए भी हमारे हर सपने पूरे करने की कोशिश करते हैं तो आपको बस यही बात बताना चाहूँगा कि प्यारे बच्चो जिन्दिकी में अपने पैरेंट्स को हमीशा खुश रखें उनका साथ दें और उनकी हमीशा रेस्पेक्ट करें तो बस मेरी बैस्ट विशिज आप लोग के साथ हमीशा हैं जिन्दिकी में पढ़ते नहीं, मुस्कुराते नहीं लाइफ में किसी भी समय आपको दिक्कत आए तो अनिरुद वाले इस आलवेज देर फोर यू आपके पेरेंट्स आपके साथ लाइफ के हर मोड पर हमीशा हैं आप चाहे किसी भी टाइम उनसे हल्प ले ले यूर आपके पेरेंट्स से सब कुछ शेयर कर सकते हैं वो इकलोते ऐसे परसन है आपके लाइफ में जो आपसे बिना किसी एक्सपेक्टेशन के प्यार करते हैं तो प्लीज परेंट्स के रिस्पेक्ट करें वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले दिसे सिंप्ले अनिर द्वालिया ओल्स है और चैनल को से भीडियोग प्लीज एक्सलिए और लाइफ लाइफ में